हेलो फ्रेंड्स, चलिए आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ मटर की एक और नई रेसिपी। इसे आप आसानी से बना सकते हैं, तो ट्राई करके देखिएगा, बहुत टेस्टी बनता है ये। तो चलिए देखते हैं इसके लिए हमें क्या चाहिए। तो एक कटोरी मटर लेना है हमें, और लेना है दो हरी मिर्च और एक अदरक का टुकड़ा। अब सबसे पहले हमें एक बर्तन में इन्हें ले लेना है। तो ये मैंने मटर डाल दिए और इसी में अदरक और मिर्ची डाल देना है और इसमें करीबन डेढ़ गिलास पानी इसमें डाल देना है। वन एंड हाफ गिलास पानी ले लेना है और अब इसे हम उबलने के लिए रख देंगे। तो ये मैंने गैस ऑन कर दी है और इसे ढक कर उबलने देंगे। इसे कम से कम दस, पाँच से दस मिनट तक उबाल लेना है। तो और आप चाहें तो कुकर में भी इसे उबाल सकते हैं एक सीटी लेने तक। अब जब तक आटा लगा लेते हैं तो ये मैंने एक कटोरी गेहूं का आटा लिया है और थोड़ा सा आधे से भी कम ये मैंने ज्वार का आटा लिया है। इसमें थोड़ा सा नमक डाल दिया टेस्ट के अकॉर्डिंग और अब इसे अच्छे से मिक्स कर लिया और इसे पानी से गूंद लेना है। तो इसका आटा रोटी के आटे जैसा नरम नहीं लगाना है, थोड़ा सा कड़ा रखना है। तो ये देखिए इतना आटा मैंने लगा लिया है। अब इसे कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए मैं ढक कर रख दूंगी। और जब तक ये देखिए मटर भी उबल चुके हैं तो इसे निकाल कर ठंडा होने के लिए रख देना है और इसका पानी अलग कर देना है। पानी मैंने अलग कर दिया है और अब इसे ठंडा कर लेंगे और ठंडा करने के बाद इसे मिक्सी में पीस लेना है। तो ये मैंने जार में डाल दे रही हूँ और अब इसे मिक्सी में पीस लेना है। तो ये देखिए पेस्ट इसका तैयार हो गया है। अब इसे एक बर्तन में निकाल लेंगे। एक बर्तन में निकाल के इसे रख लेना है। और अब इसमें मैंने डाल दिया है ये नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, ये chat masala डाल दिया थोड़ा सा, भुना पिसा जीरा डाल दिया और थोड़ा सा amchur powder डाल दिया। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। और इसके बाद ये मैंने थोड़ी सी शक्कर डाली है, वन टीस्पून। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो ना भी मिलाएं इसमें। अब इसे इसे भी अच्छे से मिला लेना है। और अब मैंने कढ़ाई में पानी उबलने के लिए रख दिया है। करीबन डेढ़ गिलास पानी डाल दिया है इसमें, वन एंड हाफ गिलास, और इसे उबलने के लिए रख देंगे।
और अब इसे रोटी जैसा बेल लेना है। तो इसे थोड़े लंबे साइज़ में बेलना है। तो ये देखिए मैं बेल के दिखा रही हूँ। और रोटी से उसकी मोटाई जो है थोड़ी मोटा रखना है, मोटा रखना है उसे। ये देखिए इस प्रकार से ऐसा लंबा साइज़ में बेल लेना है। और अब जो मसाला तैयार किया था वो इसके अंदर भर देना है ऐसे। तो ये मैंने लंबाई में मिश्रण को इसमें फैला दिया है, ये देखिए। और अब इसके चारों किनारे पे यहाँ पे पानी लगा देना है। ये मैं पानी लगा रही हूँ चारों तरफ और इस प्रकार से इसे पैक करना है। ये देखिए इस प्रकार से पूरा सील पैक कर देना है चारों तरफ से, तीनों साइड से। और इसी प्रकार से सारे तैयार कर लेने हैं। और अब इसे जो कढ़ाई में पानी उबलने के लिए रखा था उसमें बफा लेना है। तो एक एक करके सभी इसमें मैंने डाल दिए हैं, ये देखिए। और अब इसे दोनों साइड से पका लेना है, बफा लेना है। तो मैंने इन्हें दोनों साइड से पलट के और इसे फिर से ढक के पकने के लिए छोड़ देंगे। और ये देखिए दोनों साइड से ये पक चुका है। तो अब इसे मैं निकाल ले रही हूँ। और निकालने के बाद अब इसे थोड़ा ठंडा होने देंगे और फिर इसके ये देखिए छोटे-छोटे पीस कर लेंगे हम। तो मैं इन्हें पहले रख ले रही हूँ यहाँ पे। और अब इसे चाकू से छोटे-छोटे पीस बना लेने हैं। इसके इतने छोटे पीस काट लेने हैं। तो ये देखिए सारे पीस मैंने तैयार कर लिए हैं। अब इन्हें एक प्लेट में रख लेंगे। अब इसमें बघार लगाना है। तो ये मैंने कढ़ाई गर्म होने के लिए रख दी है और इसमें डाल दिया है थोड़ा सा तेल, एक चम्मच करीबन तेल डाल दिया है। और ये मैंने heeng डाल दी, सबसे पहले राई डाल दी, छोटी वाली राई, और ये करी पत्ता डाल दिए। और अब इसे डाल दिया इसमें और इसे दोनों साइड से अच्छे से भून लेना है, कहना चाहिए। तो थोड़ी सी मैंने हल्दी हल्दी डाल दी है जिससे कलर इसका अच्छा आ जाए। तो ये फ्राई कर दिया मटर के, मटर का बहुत ही टेस्टी नाश्ता। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, बनाना भी बहुत आसान है और बहुत जल्दी बन भी जाता है। तो आप ट्राई करके बताइएगा कैसा बना और वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। मिलते हैं अगले वीडियो में।